देश अब तक चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं रविंद्र वर्मा और आपको पता है कि कल जो है Haryana सरकार के द्वारा Lockdown लगा दिया गया था और जो अब Lockdown का जो नाम है वो है महामारी अलर्ट सुरक्षित Haryana के नाम से जो है अब, अ, Lockdown लगाया गया है, क्योंकि अब सर-, Haryana सरकार के द्वारा Lockdown लगा दिया गया है और जो है अब नई गाइडलाइन भी सरकार के द्वारा जारी कर दी गई है। अब जो है कोई भी अंतिम संस्कार है या अंत्येष्टि है उसमें सिर्फ 11 लोग ही शामिल हो पाएंगे। यह सरकार Haryana सरकार के द्वारा आदेश जारी किए गए थे और अब Haryana जो है सोनीपत के जिलाधीश श्यामलाल पुनिया के द्वारा भी इन आदेशों को लागू कर दिया गया है, आदेश जारी कर दिए गए हैं। और इसके अलावा एक आदेश जो है आदे-, जिलाधीश ने जारी किया है कि अब जो शादी है वो सिर्फ गा-, शादी में सिर्फ 11 लोग ही शामिल हो पाएंगे और शादी जो है आप बैंकेट हॉल या गार्डन में नहीं कर पाएंगे, सिर्फ आप अपने घर में या फिर न्यायालय के में जो स-, अ, कोर्ट मैरिज कर पाएंगे और उसमें भी सिर्फ 11 लोग ही शामिल हो पाएंगे। और सर, अ, जिलाधीश ने आदेश जारी करते हुए कहा कि अब जो है पुलिस प्रशासन सख्ती दिखाती हुई नजर आएगी, क्योंकि अब जो नया Lockdown लगा है उसमें कहीं ना कहीं अब कोरोना के जो मामले हैं लगातार बढ़ते जा रहे हैं। लगातार जो है सो Haryana में 14 से 15 हज़ार रोज़ाना जो है कोरोना के मामले आ रहे हैं और लगातार जो है, अ, मृतकों का आंकड़ा भी बढ़ता जा रहा है। और स-, जिलाधीश ने आदेश में ये भी कहा है कि कोई भी व्यक्ति घर से बाहर ना निकले और जब भी निकलें तो मास्क लगाएं और आपको कहीं कुछ कार्य से जाना है तो मोमेंट पास जो है सरल Haryana पे, अ, जाकर अपना मोमेंट पास बनवा के ही घर से निकलें, अन्यथा जो है पुलिस आपको रास्ते में रोक सकती है और आप पर कानूनी कार्रवाई भी कर सकती है। और इसके अलावा मास्क जो पहनकर नहीं चलेंगे उस पर भी पुलिस के द्वारा सख्ती दिखाई जाएगी और उन पर भी मा-, मास्क के चालान भी किए जा सकते हैं। धारा 188 के तहत भी कार्रवाई की जा सकती है। और कल ही AnilVij ने Haryana सरकार के, अ, गृह मंत्री AnilVij ने जो है आदेश जारी किए गए थे कि 11 व्यक्ति से ज़्यादा अब जो है कोई भी व्यक्ति इकट्ठा नहीं हो सकता। शादी समारोह है या फिर अंतिम संस्कार है या अंत्येष्टि है, हर उसमें जो है अब 11 व्यक्ति से ज़्यादा कहीं पर भी इकट्ठे नहीं हो सकते हैं। देश अब तक चैनल पर ये, अ, अपडेट देख रहे थे, कोरोना की अपडेट है और जो नई गाइडलाइन दी गई है वो हम आपको सामने साझा कर रहे थे। अब जो है Lockdown जो लगा है, महामारी अलर्ट और सुरक्षित Haryana के नाम से नया, अ, जो है ला-, गाइडलाइन सरकार के द्वारा दी गई है। आप देश अब तक चैनल पर बने रहें और देश अब तक चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, उस खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सभी ग्रुपों में शेयर करें। धन्यवाद।